अलेकुम फ्रेंट्स विलकम बेक तुमा योट्यूब चैनल आप लोग कैसे हैं आज की वीडियो में हम जो रेसिपी शेयर करेंगे वो मुरादाबादी बिर्यानी है इस बिर्यानी को बनाने के लिए आप अच्छा चावल लीजेगा आप अपने प्रिफरेंस के अकॉर्डिंग चावल लीजेगा हमने तो इडियागेट चावल लिया आप जितना अच्छा चावल लेंगे उतनी अच्छी बिर्यानी होगी में एक किलो गोश लिया है तो उसके साब से हम छे कप चावल लिये हैं इसे आदा खंटा पहले बिगा दिया है और गोश को खुब साफ सा धो लिया है अब हम सबसे पहले यखनी की तियारी करेंगे इसे यखनी बनाने के लिए डिएलक चमच सौफ लेंगे एक चमच साबित धनिया एक टुकड़ा जावित्री का है एक टुकड़ा दाल चीनी का एक छोटा टुकड़ा जायफल का अब हम तीन तेस पात एक इंच अद्रक का टुकड़ा उसे बारी काट लेंगे तुकड़ों में एक लस्चन एक प्याज छील के रख लेंगे देर चमच नमग तीन छोटी लाईची दो बड़ी लाईची एक चमच जीरा एक चमच छोड़ा कम काली मिर्च पांच छे लॉंग और एक टीन फ्यूजर लेंगे उसमें सौफ और धनिया डाल देंगे और उसे धो लेंगे अगर आपके पास टीन फ्यूजर ना हो तो आप मलमल की छोटी छोटी थैलिया से लिजएगो उससे भी बहुत अच्छे से बन जाता है पहले हम यहीं इस्तमाल करते हैं अब हमने यखनी बनाने के लिए यह टीन फ्यूजर लिया है अब हम एक कूकर लेंगे उसमें गोश्ट डाल देंगे ट्यून फ्यूजर डाल देंगे लस्सन एक प्याज अद्रक के टुकडे जीरा एक एक करके सारे गरम मसाले डाल देंगे यखनी में 5-6 हरी मीज भी डालेंगे इससे यखनी का टेस्ट चटपटा हो जाता है बिर्यारी बाकी बिर्यानी के मुकाबले कम मसालेदार होती है बिर्यारी को हम लाल चटनी और रायता सलाट इसास सर्व करते हैं अपने चावल में हम करीब जेल डीटर पानी डालेंगे आप कोशिच करिए गए यखनी के ही पानी से पूरी बिर्यानी बनाएं तो ज्यादा फ्लेवर फुल होती है आज में आपको पानी कम लगे तो एक्स्ट्रा पानी डाल सकते हैं मसालों को डालने के बाद इसे हम गैस बिक्तिकन अब कुछ प्लेंच में गज्च चड़ा देंगे दडिवर अब हम रिखिय्स कर दोता क। देंगे अब हम यह पुल आंच पे चड़ेंगेrea ईसे बनाने के लिए कुछ मसाले लेंगे तीन प्याज लेंगे, एक कप दही उसे विसकल लेंगे, एक चम्मच जीरा लेंगे, एक चम्मच काली मिर्च, एक टुकड़ा जावित्री का, एक टुकड़ा दालचीनी का, दो छोटी लाईची, और कुछ लॉंग, साथ आठ हरी मिर्च, पांचे तेस पाथ, और अध्रक का टुकड़ा और केवड़ा लेंगे, अब हमें एक बड़ा भगोना लेंगे, उसमें हम करीब डेल कप रिफाइंड तेल डाल देंगे, अगर पूरा रिफाइंड नहीं डालना चाहते तो आधा रिफाइंड डाल दीजेगा, और आधा वनस्पती घीजो आता है उसे डाल द डालेंगे, हरी मिर्च डालने के बाद गैस को कम कर दिएगा, नहीं तो मिर्च कलर चेंज कर लेती है, जब मिर्च और प्यास हो जाएगा, तब इसे हम बाहर निकाल लेंगे, पूरी मिर्च और प्यास निकाल लेनी है, बगोने को तिर्चा करें, क्योंकि बगोना बड़ा तो पूरा निकल आएगा असाने से अब हम एक प्लेट में अलग से रख देंगे यह प्याज और मिर्च गार्निशिंगे काम आएगी आपको आयल कम लग रहा हो तो थोड़ा सा और डाल लीजेगा अब इसमें हम तेज पाज जो खड़े गरम मसाले निकाले ते उसे डाल दें अद्रक लेसन डालने के बाद भून लेंगे अब इसमें एक नीबू डाल देंगे और दही डाल देंगे थोड़ा सा पानी दही में करके डाल देंगे और इसे भून लेंगे एक चमच नमक डाल देंगे नमक आप टेस्ट करके देख लीजेगा चावल में नमक थोड़ा जादा ही रखना चाहिए अब इसमें गोश्ट डाल देंगे और इसे भून लेंगे यखनी का पानी अलग कर लेंगे गोश्ट अलग कर लेंगे के छावल दो अगर आप पानी और डालना चाहते हैं तो देख लीज़ागा बाद में पानी दोड़ा दिज़ेगा अब हम चावल डाल देंगे और इसे चला देंगे गैस की आज फुल पे रखिएगा चावल बॉयल हो जाएगा तब इसमें इसे धकन खोल दीजेगा चावल में छेट-छेट सा जब हो जाए तो एक कॉटन का टॉयल लीजेगा उसे गी लगा के धकन में लगा के उसे धक दीजेगा और गैस को कमाच पे कर दीजेगा अब हम क्योडा लेंगे डिल धकन और उसमें करीब आधा चमच कलर डाल देंगे जब हमारा चावल ऐसे हो जाएगा देख लीजेगा आप अपने हिसाब से तब इसमें हम कलर डाल देंगे जलने के बाद पांच मिनट और गैस जलने देंगे फिर उसे बंद कर देंगे अब हमारी बिर्यानी बन के तयार हो गई है अब हम सर्व करेंगे एक डिश में सर्व करेंगे उपर से प्याज और हरीमिज डालेंगे रायते और सलात के साथ सर्व करेंगे